आज हर छेत्र में कितनी गलाकार्ट प्रतिसपर्धा है? इस बात से हम सब परिज़त हैं. देश में हर साल मेडिकल एंटरंस के लिए 25 लाख, एंजिनेरिंग के लिए 12 लाख और UPSC के लिए 10 लाख छात्र एक्जाम देते हैं. ऐसी प्रतिसपर्धा में सफलता सिर्फ अच्छी तैयारी से ही नहीं मिलेगी. बच्चों में कुछ खास गुण विकसित करने होंगे, स्कूल के शुरू आती दिनों से ही. बच्चों को अपने कॉम्पेटिशन का दायरा बढ़ाने के लिए अभ्यस्त करना होगा, ताकि वे खुद को सिर्फ ग्लास या स्कूल के स्तर पर नहीं, बलकि डिस्ट्रिक्ट, स्टेट या रीजिनल स्तर पर पर रख सकें. अपने मजबूत और कमजोर पक्षों को समझें और एक्जाम के दौरान आने वाले स्ट्रेस और टेंशन को मैनेज करना सीखें. यह संभब होगा कॉंपटिटिव एक्जाम की प्रक्रिया से गुजर कर ही, ऐसे एक्जाम का एक्स्पोजर लेकर ही. हिंदुस्तान उलिम्पियाड अपने स्थापना के दस्वे साल में लाया है एक नया प्रारूप, जहां आपका बच्चा पांच सब्जेक्स में हिस्सा लेकर बन सकता है विनर, डिस्ट्रिक्ट, स्टेट या क्षेत्री स्थर पर. विनर्स के लिए है आठ करोड रुपई के बारा हजार से ज्यादा इनाम और सार्वजनिक मंचों पर सम्मानित होने का मौका. भारत के सबसे प्रतिष्ठित अख़बार में कावरिच पाने का मौका और ये प्रतियोगिता खुली है कक्षा एक से कक्षा बारे तक के सभी बच्चों के लिए अपने बच्चे को इस उलिम्पियाड में भाग लेने के लिए प्रोचसाहित करें. बच्चा competitive exam की प्रक्रिया से गुजरेगा, अपनी ख्षमताओं को पहचानेगा, डिस्ट्रिक, स्टेट और ख्षेत्र में वह कहां टिकता है, यह जानेगा, अन्य विनर्स से प्रेणना पाएगा, और अगर इनाम जीता, तो ख्षेत्र में एक नई पहचान पाएगा. इन सब से आपके बच्चे में पैदा होगी प्रतिसपर्धा के लिए एक ऐसी भावना, जो रखेगी उसे medical, law, engineering, chartered accountancy और UPSC जैसे प्रतिसपर्धा एक्जाम्स में दूसरों से आगे. हिंदुस्तान उलिम्पियाड, जगाएं प्रतिसपर्धा की भावना. हिंदुस्तान